नमस्कार दोस्तों, BURNING DREAMS में आपका स्वागत है। ये वीडियो थोड़ा सा आपको समझने में टाइम लगेगा, आपके बहुत सारे कन्फ्यूज़न होंगे। जब मैं इस वीडियो में बात करूँगा तो हो सकता है आपके कन्फ्यूज़न होंगे कि भैया क्या बता रहे हैं, ये तो बिल्कुल एकदम अलग बात बता रहे हैं आप। चलिए मैं बात करता, शुरुआत करता हूँ इस वीडियो का। GATE एग्ज़ाम जो होता है वो कोई भी branch का है, किसी भी branch से GATE एग्ज़ाम दे सकता है। लाइक अगर मैं इलेक्ट्रिकल से हूँ और मुझे मैकेनिकल से GATE देने का मन है तो मैं मैकेनिकल से दे सकता हूँ। अगर आप मैकेनिकल से हो और आपको ईसीई से GATE देने का मन है, सीएसई से GATE देने का मन है, सिविल से GATE देने का मन है, तो आप GATE दे सकते हो। What it means, it means कि आप किसी भी branch से GATE दे सकते हो। इंपॉर्टेंट नहीं है कि आप किस branch से हो, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब सवाल आता है कि भैया ये तो आप बताइए कि जो जिस branch से रहेगा उसी में ना GATE देगा। हाँ बिल्कुल भैया उसी में GATE देगा, ये तो सही बात है। बट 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 वेट, जो ईसीई बैकग्राउंड के लोग होते हैं उनके लिए थोड़ा सा स्कोप कम हो जाता है। क्यों? क्योंकि GATE के बाद पीएसयू है नहीं ज़्यादा। मैं बताना नहीं चाहता हूँ बट पीएसयू उतना ज़्यादा है नहीं, आपको ओवरऑल एमटेक ही करना पड़ेगा। और एमटेक करने के बाद भी बहुत बच्चों को देखता हूँ, बहुत स्टूडेंट को देखता हूँ कि आईटी सेक्टर में ही जॉब ढूंढते हैं, ईसी के जो होते हैं वो भी, क्योंकि अल्टीमेट उधर ही है जॉब, अगर जॉब की बात करें तो। तो अगर आप ईसीई से हैं और आपको सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में मन है जाने का, अगर आप ट्रिपल ई से हैं आपको सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में मन है जाने का, अगर आप डबल ई से हैं और आपको सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में है मन जाने का, what it mean, it means कि अगर आप किसी भी branch से हैं और आपको सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में जाने का मन है तो आपको GATE देना है सीएसई से। एकदम सा चौंकने वाली बात नहीं है, ये बहुत ही नॉर्मल बात मैं बता रहा हूँ कि आपको GATE का प्रिपरेशन करना चाहिए सीएसई से। लेकिन आप किसी भी branch से हैं कोई फर्क नहीं पड़ता है, अगर आपको आईटी सेक्टर में सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में जाना है तो आपको GATE का प्रिपरेशन करना चाहिए। लेकिन कौन सा? कंप्यूटर साइंस का GATE का प्रिपरेशन करना चाहिए। क्यों? मैं बार-बार कहा कि GATE का अगर आप कंप्यूटर साइंस का प्रिपरेशन करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होगा, ठीक है। अगर किसी को GATE बिल्कुल नहीं करना है, उसको प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में जॉब चाहिए, वो कह रहा है कि भैया मुझे को GATE वेट नहीं करना, प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में एक अच्छे कंपनी में मुझे जॉब चाहिए अच्छे पैकेज के साथ, तब उसका क्या है? उसका तो मैं पहले भी बताया था कि आपको करना क्या है, आपको डीएसएल को बहुत अच्छे से करना है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज करना है, उसके साथ साथ फ्रेमवर्क सीख लेना है, कुछ नया टेक्नोलॉजी के बारे में समझ लेना। सब काम एक साथ नहीं करने की ज़रूरत है। अगर आप GATE की तैयारी कर रहे हैं तो आप front end, back end development इस सब पे ध्यान नहीं देना है, ये सब हो जाता है। लेकिन अगर आप सिर्फ उस पर ध्यान दे रहे हैं तो सिर्फ उसी पे ध्यान दो, फिर GATE पे ध्यान नहीं देने की ज़रूरत है, ठीक है। GATE पे ध्यान देने से प्रॉफिट क्या होता है ये मैं बता रहा हूँ। लाइक क्या होता है, कुछ कुछ गवर्नमेंट सेक्टर का जो जॉब होता है उसका सिलेबस जो होता है वो GATE के एग्जाम के जैसे ही होता है। जैसे इसरो का एग्जाम हुआ तो लगभग लगभग GATE के सिलेबस की तरह ही होता है उस, उसका एग्जाम।
तो अगर आप दूसरे ब्रांच के सीएससी वाले तो देंगे ही देंगे, अगर आप दूसरे ब्रांच से हैं, ईसीई से, IT से, वो आपको GATE की तैयारी करनी चाहिए, कंप्यूटर साइंस से GATE की तैयारी करनी चाहिए। फ़ायदा क्या होगा ये मैं बता रहा हूँ। अगर आप कंप्यूटर साइंस से GATE की तैयारी करते हो और आपको रैंक मिल जाता है, एमटेक लाइक आपको रैंक मिल जाता है, कंप्यूटर साइंस, अदर ब्रांच की बात मैं नहीं करूंगा, कंप्यूटर साइंस से अगर आप किसी भी कॉलेज, किसी भी आईआईटी या किसी एनआईटी से एमटेक कर लेते हो तो आपका जॉब का स्कोप जो है वो बढ़ जाएगा। सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, ठीक ना, उसको अल्टीमेट पीएसयू ही लेना पड़ेगा जॉब के लिए। प्राइवेट बहुत ही कम है, और प्राइवेट अगर एमटेक के बाद ही लेना है तो फिर अभी ही क्यों ना ले ले हम, ये भी बात है। उसका तो टारगेट फिक्स है, नहीं होगा तो एसएससी तो करेंगे ही करेंगे, ठीक है। लेकिन आपके लिए, आपके लिए सबसे बेस्ट है कि अगर आप किसी और branch से हैं, आपको ये वीडियो समझ में नहीं आ रहा होगा, मुझे पता है, कंफ्यूज कर रहा हूँ मैं, लेकिन फिर से एक बार क्लियर करके बता रहा हूँ। अगर आप ईसीई से हैं, ट्रिपल ई से हैं, डबल ई से हैं और IT से हैं, आपका बहुत ज़्यादा मन है कि आपको सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में जाना है, आपको वर्ल्ड एक्सप्लोर करना है, आपको कुछ यूनिक चीज़ देखना है, आपको रिसर्च करना है, आपको डाटा पे रिसर्च करना है, आपको फ्रेमवर्क में रिसर्च करना है, आपको ऑपरेटिंग सिस्टम में रिसर्च करना है, ऐसे कई सारी चीज़ होती है जो कि ब्लॉकचेन में आपको रिसर्च करना है, आपको एआई समझना, मशीन लर्निंग में आपको मज़ा आ रहा है, तो आपको मास्टर डिग्री की तरफ झुकाव होना ज़रूरी है। अच्छा रहेगा अगर आप मास्टर डिग्री की तरफ झुकाव करेंगे। अगर आप किसी भी branch से हो तो उस, अगर आप इन सब चीज़ों में आपको मन लगता है तो आप GATE का तैयारी करना कंप्यूटर साइंस से और अप्लाई भी करना कंप्यूटर साइंस से। हो सकता है आपको डिस्कस ये चीज़ें समझ में अभी नहीं आई होगी, लेकिन आप कमेंट सेक्शन में बताना अगर आपको समझ में नहीं आया, हम इसको अच्छे से आपको समझाने की कोशिश करेंगे। Thank you guys.